आज समाज में संत जी की इतनी जरुरत है कि जैसे कि एक भूके को रोटी की जरूरत होती है उसी तरीके सथ संत को आज फिर हम एक बार फिर से आपको लेकर चलते हैं बरनवासरम में और जो बाबा जी के अनुई आई हैं उनसे हम लगातार रूबुरू करते रहते हैं और फिर आज हमारे सक्स एक साथ से जुड़े हैं सबसे पहले से आपका नाम राजी पुमार राजी जी हमारे साथ करता हूं और जब से इतना दूल समजबता हूं से तो आप जैसे की बाबा जीब आरोफले हैं तो आप क्या समझते हैं क्या सोछते हैं कि बाबा जी आएंगे और सरकार से अपका अनुरोध करते हैं किसी का इसमें कोई ऐसा हो नहीं है और कुछ भी नहीं है और जैसे कि इनों ने बताया कि सब राजी साजिश हैं तो आप जो बाबा जी हैं संत जी हैं उनको समाज में कितनी जरूरत है आज समाज में संत जी की इतनी जरूरत है कि जैसे कि एक भूके को रोटी की जरूरत होती है उसी तरीके से संत को हमें हमारे बाबा जी को की जरूरत है हमें ऐसा क्यूं जरूरत है ऐसा है क्या उनमें बाबाजी के बगएर हम बिलकुल अदूरे हैं और अदूरे थे अदूरे हैं अदूरे ही रहेंगे तो बाबाजी की कुछ सिखसाई बताए हमारे चैनल के माद्यम से वो क्या कारिये करते हैं किस धर्म को मानते हैं और किस आपको सीख देते हैं कि आप में समाज में अच्छे काम करो बुरे करो क्या बताते हो बाबाजी ने सबसे पहली बात तो हमें कोई यह नहीं बताया कि तुम्हारा आपका धर्म क्या है हमारा धर्म में सिर्फ एक कोई ना हिंदू हैं ना मुसल्मान हैं सिर्फ एक हैं हम सब एक हैं किसी को मुसल्मान ये हिंदू नहीं मानना है हमें अपना आपको सिर्फ एक ही मानना सब सब भाई हमारे एक ही हैं हम सब के भाई हैं सब हमारे भैन भाई हैं मात है पिता है तो इनको कहना है कि हम सब एक हैं हम सबी को एक समझते हैं तो हमारे चैनल में जोटनी के लिए आपका बहुत दोना ठेकिए